UP विधानसभा चुनाव से पहले UTTAR PRADESH के तमाम जिलों के नाम बदलने की कवायद जो है वो शुरू हो चुकी है। हमारे साथ भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता और कानपुर से सांसद सत्यदेव पचौरी जी मौजूद हैं। सर, विधानसभा चुनाव आ रहा है, ऐसे में आप लोगों ने अब शुरुआत कर दिया है नाम बदलने की, क्या धार्मिक फायदा लेने की कोशिश है इस तरह के नाम बदलकर?
ये नाम पहले भी बदलते रहे हैं। मायावती मुख्यमंत्री थी तब भी बदले गए थे, मुलायम सिंह मुख्यमंत्री थे तब भी बदले गए थे, हमारी सरकार के समय में भी बदले गए। इलाहाबाद का नाम बदला गया, जैसे अयोध्या का नाम बदला गया, तो नाम बदलने में दिक्कत क्या है? तो नाम तो वो होना चाहिए जो जनता स्वीकार करे। और तमाम चीज़ें ऐसी थी जो जनता पे लाद दी गई थी, और उन चीज़ों को हटाया जा रहा है तो बुराई क्या है?
पर विपक्ष के नेता कह रहे हैं कि विधानसभा चुनाव अब नज़दीक है, तो ऐसे में धार्मिक फायदा उठाने की आप लोग कोशिश कर रहे हैं। मियाँगंज का नाम मायागंज आप लोग करना चाह रहे हैं, धार्मिक ध्रुवीकरण करने की आप लोगों की कोशिश है।
देखिए, विपक्ष के नेता को अपनी मानसिकता बदलनी पड़ेगी। ये वोट बैंक की जो मानसिकता है ना, तुष्टिकरण की, उसके कारण ये बातें कह रहे हैं। तुष्टिकरण से देश आगे नहीं बढ़ सकता, तुष्टिकरण से देश का विकास भी नहीं हो सकता, सौहार्द भी नहीं हो सकता। क्योंकि आप देखिए ना, जिस प्रकार की दुनिया की परिस्थिति है, अफगानिस्तान का उदाहरण आपका सामने है।
हम्म।
इसलिए हमें सचेत होके और सख्त प्रशासन चलाने की जरूरत है।
नहीं, आप, आप अफगानिस्तान से तुलना कर रहे हैं क्या?
नहीं, मैं कह रहा हूँ दुनिया के हालात अगर लचर प्रशासन होता तो इस प्रकार के हो जाते। इसलिए प्रशासन लचर नहीं, क्योंकि भाग गए।
हम्म।
अब आपने देखा राजा ही भाग गया, पहले फौजें भाग गई।
हम्म।
तो अब कम से कम हमारे यहाँ तो सख्ती से काम हो ना।
तो नाम बदलने से सर क्या विकास होगा, कितना फायदा होगा?
नाम बदलने से लोगों की मानसिकता ठीक होती है, लोगों को संतुष्ट होती है कि सरकार ठीक लाइन पे काम कर रही है।
मतलब हिंदुओं के लिए सरकार काम कर रही है।
नहीं, हम सबके लिए काम कर रहे हैं। देखिए, सब भारतीय हैं, सबने देश की आज़ादी की लड़ाई लड़ी है, हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई। ये तुष्टिकरण तो देश की आज़ादी के बाद आया। आज़ादी की लड़ाई में कोई तुष्टिकरण नहीं था, कोई मुसलमानों ने विरोध नहीं किया। देश के संविधान को मुसलमान ने भी स्वीकार किया, हिंदू ने भी स्वीकार किया और सबको लेके चल रहे हैं। और मोदी जी तो हमसे सबसे कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास।
तो सर कौन कौन से UP के ऐसे जनपद हैं, जिले हैं, ब्लॉक हैं जिसका आप लोग नाम बदलने वाले हैं विधानसभा चुनाव से पहले?
सरकार की तो कोई मंशा नहीं है, जो नीचे प्रशासन की ओर से जो मांगे आती हैं, डिमांड आती हैं, उस पर सरकार विचार करती है। अभी कुछ विचाराधीन सरकार के यहाँ होगी तो वो करेंगे। मेरी जानकारी में ऐसा कुछ नहीं।
मियाँगंज का नाम मायागंज किया जाएगा।
अब मेरी जानकारी में नहीं है, इसलिए उस पर कोई कमेंट नहीं करूँगा।
सर, एक दूसरा विषय है शराब को लेकर। प्रियंका गांधी वाड्रा ने ट्वीट किया है कि UTTAR PRADESH में शहरीली जहरीली जो शराब है वो बेची जा रही है, लोगों की जान जा रही है और सरकार जो है यानी कि योगी सरकार मेहरबान है उन तमाम माफियाओं पर।
देखिए, ये योगी जी हैं जिनके शासन काल में माफिया UTTAR PRADESH से भाग गए और माफिया राज तो कांग्रेस के समय में था, मुलायम सिंह के समय में था, मायावती के समय में था। आज माफिया राज, माफिया तो घबरा रहे, माफिया तो चाह रहे हैं कि ये योगी जी मुख्यमंत्री ना रहें, क्योंकि उनका अवैध धंधा नहीं चल रहा, चाहे ना बालू का अवैध खनन चल रहा है, ना ये शराब के धंधे चल रहे हैं।
नहीं सर, पर जान गई है, एक दर्जन से ज़्यादा लोगों की जान चली गई जहरीली शराब की वजह से।
हाँ, वो जांच बैठाई हुई है और जिस जो भी दोषी होगा सख्त कार्रवाई होगी।
UP में कांग्रेस पार्टी ने एक बुकलेट जारी किया है जिसमें समाजवादी पार्टी हो या बसपा हो या भाजपा हो, सबको कहीं ना कहीं एक तराजू पे रखा है और चोर कहा है।
भाई, हम लोग किसी को ये भाषा नहीं बोल सकते जो कांग्रेस बोल सकती है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि उन्होंने जो कहा है ये तो राजनीतिक उनका एजेंडा है, चुनाव आ गए हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा शासन में UTTAR PRADESH में यदि कोई रहा है तो वो कांग्रेस रही। सबसे ज़्यादा मुख्यमंत्री UTTAR PRADESH में रहे तो कांग्रेस में रहे, और उन्होंने क्या किया UTTAR PRADESH में विकास में, उनको अपने गिरेबान में झांकना चाहिए और देखना चाहिए।
मायावती अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कांग्रेस के ऊपर हमला बोला है और कहा है कि कांग्रेस ने जो है अपने सत्ता में कुछ भी नहीं किया है और फिलहाल UP की अगर बात करें तो कांग्रेस पार्टी को ऐसे नेता नहीं मिल रहे हैं जिसे टिकट दिया जाए।
ये बात सच है कि कांग्रेस तो बिल्कुल हाशिए पे आ गई UTTAR PRADESH में, उनके पास कैंडिडेट नहीं है, इसीलिए गुपचुप समझौता कर रहे हैं अखिलेश यादव के साथ। ये मेरी पुष्ट खबर है, क्योंकि उनका वही असर होने वाला है जो बिहार में हुआ था।
मायावती सही कह रही है।
बिल्कुल सही कह रही हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया सर BHARat SAMACHAR को समय देने के लिए। कैमरामैन राहुल के साथ रवि सर्राफ, BHARat SAMACHar, DELHI.